Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr.priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं बंद गर्भनाल के बारे में, यानी कि ब्लॉक्ड fallopian tube के बारे में। यदि आपकी ट्रीटमेंट चल रही है, आपने चार पाँच छः महीना एक साल ट्रीटमेंट ले ली, लेकिन फिर भी फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो आपको डॉक्टर बोलेंगे आप एच एस जी करवा लीजिए, यानी कि फैलोपियन ट्यूब खुली है या बंद वो टेस्ट करा लीजिए। और अभी तो कई सारे ऐसे गायनिक हैं जो ऐसा ही बोल देते तुरंत कि एच एस जी नहीं करना, डायरेक्ट सर्जरी से पता करते हैं कि अंदर आपकी ट्यूब खुली है बंद है और कोई दिक्कत है या नहीं, या फिर कैसे भी एच एस जी में पता चलता है आपकी बंद है ट्यूब्स, या फिर सर्जरी में पता चलता है कि आपकी ट्यूब बंद है, तुरंत ही आपको आई वी एफ के लिए बोल दिया जाएगा। यदि आपके एच एस जी में ट्यूब बंद है ऐसा पता, पता चलता है तो आपको ये बोला जाएगा कि आप वहाँ पे सर्जरी करा लीजिए, और सर्जरी में ट्यूब खोलने के चांसेस सिर्फ और सिर्फ टेन टू ट्वेंटी परसेंट होते हैं। उसके बाद का नेक्स्ट स्टेप डायरेक्ट आई वी एफ आएगा। लेकिन इन सब में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन है जो with in one two three month आपकी गर्भनली बंद होगी, आपकी ब्लॉक्ड fallopian tube होगी तो वो खोल देगी। बहुत सारे फीडबैक है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी ट्यूब बंद है, जैसे कि कॉर्नियल ब्लॉकेज है, या फिर आपकी फिम्ब्रियल ब्लॉकेज है, या डिस्टल ब्लॉक है, या हाइड्रोसाल्पिंक्स है। प्लस यदि हाइड्रोसाल्पिंक्स होगी तो, तो आपको ऐसा बोला दिया जाएगा कि ये नली किस काम की भी नहीं है, इसको काट दीजिए, उसके बाद आई वी एफ करेंगे। तो यहाँ पे हाइड्रोसाल्पिंक्स हो तो भी आपको सर्जरी करा के इसको निकालने की ज़रूरत नहीं है, हम दवाई की मदद से हाइड्रोसाल्पिंक्स को ठीक भी कर सकते हैं। तो आपकी ट्यूब्स वहाँ पे खुल भी जाएगी, आई वी एफ की ज़रूरत नहीं रहती है। तो यहाँ पे हम हर एक लेवल पे बात करेंगे। मेन क्वेश्चन ये होता है कि ट्यूब बंद क्यों होती है, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आगे एक मिसकैरेज हुआ होता है, यानी कि एक बार pregnancy रुकी थी, फिर हेल्दी हो या फिर वो अबॉर्ट हो गई हो, लेकिन एक बार pregnancy रुकने के बाद भी क्या नली बंद हो सकती है? जी हाँ। तो ऐसे कौन-कौन से रीज़न है जहाँ पर जिसके चलते आपकी ट्यूब बंद हो सकती है। ट्यूब बंद है तो आपको क्या-क्या करना चाहिए और कौन सी होम रेमेडी फॉलो करनी चाहिए जिससे आपके ट्यूब खुलने के चांसेस बढ़ जाए, और कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन आपको लेनी चाहिए, डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं। ब्लॉक्ड fallopian tube है आपकी, तो उसमें आप NATURAL PREGNANCY बिना सर्जरी बिना आई वी एफ के NATURAL PREGNANCY कैसे कंसीव करेंगे। सबसे पहले तो एच एस जी के अलावा कोई ऐसा है टेस्ट जिससे हम पता कर पाए कि हमारी ट्यूब बंद है? तो जी नहीं। एच एस जी के अलावा एक एस एस जी आती है, वो ही सेम है कि वहाँ पे फ्लूइड इंसर्ट होगा। देखो यहाँ पर हम बता दें, यहाँ से एच एस जी में या एस एस जी में यहाँ से डाई इंजेक्ट होगी, एस एस जी में फ्लूइड इंजेक्ट होगा। जो यदि यहाँ पर आपकी ट्यूब खुली है तो इधर से फिम्ब्रियल एंड से वो बाहर आएगी दोनों साइड से, तो उसको माना जाएगा कि आपकी ट्यूब्स खुली है। अभी यहाँ से जो डाई इंजेक्ट करते हैं वो आपको यहाँ तक दिख रही है, तो मिडल ब्लॉकेज माना जाएगा।
यहाँ तक दिख रही है, यानी कि पूरी की पूरी ट्यूब दिख रही है लेकिन डाई बाहर नहीं आई है, तो उसको माना जाएगा फिम्ब्रियल ब्लॉकेज। और कभी क्या होगा कि आपको ऐसा बोला जाएगा कि आपकी ट्यूब बिल्कुल नहीं दिख रही है, तो ऐसा नहीं कि ट्यूब नहीं है, ट्यूब है वहाँ पे, लेकिन यहाँ पर यदि बंद है, जहाँ यूट्रस से ट्यूब का स्टार्टिंग होता है वहीं से यदि बंद है तो उसको बोलेंगे कॉर्नियल ब्लॉकेज। कॉर्नियल ब्लॉकेज कैसे पता चलेगा? एचएसजी में ये ट्यूब दिखेगी ही नहीं पूरी की पूरी, तो उसको बोलेंगे कॉर्नियल ब्लॉकेज। तो आपकी ट्यूब ये तीन जगह से बंद हो सकती है, एक तो यहाँ पे कॉर्निया जहाँ से स्टार्टिंग है कॉर्नियल ब्लॉकेज, यहाँ पे बीच में या मिडल में या डिस्टल में, ये बीच में बंद हो सकती है उसको डिस्टल ब्लॉकेज बोलेंगे, और फिम्ब्रिया से बंद है तो उसको फिम्ब्रियल ब्लॉकेज बोलेंगे। आप देख रहे हैं, देखो ये कितनी पतली पतली है ये वाली ट्यूब, और ये थोड़ी सी आपको दिखेगी कि ये थोड़ी मोटी है, तो ये क्यों दिखाई गई है, इसको हाइड्रोसाल्पिंक्स बोलेंगे। हाइड्रोसाल्पिंक्स में से दिखेगी, इसमें सूजन आ जाएगी, पानी भर जाएगा। यदि आपको हाइड्रोसाल्पिंक्स है तो ये आपकी सोनोग्राफी में पता चल जाएगा। यदि नॉर्मल ट्यूब है, वो खुली है बंद है, सोनोग्राफी में पता नहीं चलेगा, लेकिन हाइड्रोसाल्पिंक्स है आपको राइट या लेफ्ट या दोनों साइड, तो वो आपको सोनोग्राफी की मदद से भी पता चलेगा और यहाँ पर आपके एचएसजी में भी पता चलेगा। कभी कभी आपके रिपोर्ट में ऐसा भी आएगा कि दोनों साइड से स्पिल बाहर आ रही है लेकिन दोनों तरफ हाइड्रोसाल्पिंक्स है, तो क्या ऐसे में pregnancy नेचुरल रुकेगी? आपको ऐसा बोला जाएगा कि इसमें नेचुरल नहीं रुकेगी, इसको काटना पड़ेगा या फिर उसके लिए आपको सर्जरी करानी पड़ेगी। दूसरा कभी कभी क्या होता है, देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से बिल्कुल पूरे की तरह चिपकी हुई है। यहाँ पर आप देखेंगे कि इस तरह से वाइट पेंट किया गया है, तो ये क्या दिखाता है, एडेशंस। जनरली क्या होता है, ये ट्यूब जब वहाँ पे नेचुरल नॉर्मल होगी तो इसके किसी के साथ चिपकी हुई नहीं होगी, इसकी फ्री मूवमेंट होती है। जो यहाँ पर अंडा रिलीज होगा ओवरी में से, उसको ये कैच करके अंदर लाएगी और यहाँ से रिलेशन के बाद हस्बैंड के स्पर्म ऊपर जाएंगे, दोनों fallopian tube में मिलेंगे। पहले बच्चे का सात आठ दिन का विकास fallopian tube में होगा, उसके बाद बच्चा आके यहाँ पर चिपकेगा आपकी बच्चेदानी में। अभी एक्टोपिक pregnancy होने का रीज़न क्या होता है कि अंदर जो सिलिया होती है, यहाँ पर बालों जैसी छोटी छोटी रचना होती है, तो अंदर जो सिलिया होती है वो हेल्दी नहीं होती, अंदर एडेशंस होते हैं, तो उसके चलते वहाँ पे pregnancy नहीं रुकेगी और कभी कभी रुकेगी, अंडा और स्पर्म अंदर चला गया तो पहले सात आठ दिन के विकास के बाद वो नीचे नहीं आ पाएगा और यहाँ पर ही बच्चे का विकास होकर बच्चा वहीं चिपक जाएगा, जिसको एक्टोपिक pregnancy बोलेंगे। तो यहाँ पर जनरली आपकी ट्यूब कहीं से भी बंद हो, उसका रीज़न क्या होता है? यदि आपको पास्ट में टीबी की दिक्कत थी, ट्यूबरक्यूलोसिस, चाहे वो आपकी लंग टीबी हो या फिर आपकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम में हो या बोन हो, यदि आपको टीबी की दिक्कत हो तो वहाँ पे ट्यूब बंद होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यदि आपको पास्ट में टीबी थी, आप treatment ले रहे हैं, आपकी सक्सेस नहीं मिल रही है, तो तुरंत अपनी ट्यूब चेक कराएं या फिर ट्रीटमेंट के थोड़ा ही महीना क्यों ना हुआ, आप एक बार अपनी ट्यूब चेक कराएं, क्योंकि टीबी के केस में वहाँ पे बंद होने की संभावना बढ़ जाती है। दूसरा कहाँ पे हाई पॉसिबिलिटी रहती है, यदि आपको बहुत ज़्यादा बार बार इन्फेक्शन हो जाता है, वजाइनल इन्फेक्शन, यूरिन इन्फेक्शन बार बार हो जाता है, ट्यूब बंद होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यदि आपको वहाँ पे पास्ट में कोई सर्जरी कराई है, एब्डोमिनल सर्जरी, तो उसके चलते एडिशंस हो जाते हैं और उसके चलते ट्यूब बंद होने की संभावना बढ़ जाती है। यदि आपको पीआईडी की दिक्कत है, यानी कि इन्फेक्शन ऊपर चला गया, तो वो पीआईडी के चलते भी आपको वहाँ पे ट्यूब बंद हो सकती है। दूसरा एक रीज़न रहता है, यदि आपको एसटीडी है, यानी कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, दोनों में से किसी को, तो एक का इन्फेक्शन दूसरे को लगेगा तो ट्यूब बंद होने की संभावना बढ़ जाती है। दूसरा, आपने पास्ट में प्रेगनेंसी कंसीव की थी और उसके बाद आपने टेबलेट ले ली या फिर बहुत ज़्यादा दिनों तक वहाँ पे उसको निकाल नहीं पाए थे, या वो अंदरूनी इन्फेक्शन कभी-कभी हो जाता है पिछली प्रेगनेंसी में, जो अबॉर्शन होता है, डीएनसी होती है, या फिर आपने टेबलेट से की थी, तो उसके इन्फेक्शन के चलते भी आपकी ट्यूब बंद हो सकती है। तो ऐसा नहीं कि एक बार प्रेगनेंसी अभी रुकी थी तो फिर ट्यूब के ट्यूब टेस्ट कराने के लिए पेशेंट को रेडी करना फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। कभी एक साल डेढ़ साल पहले तो मेरी ट्यूब सॉरी प्रेगनेंसी रुकी थी, मेरी ट्यूब कैसे बंद हो सकती है। और कभी-कभी क्या होगा, आपके डॉक्टर आपको एचएसजी सजेस्ट करेंगे, तीन महीने छः महीने के ट्रीटमेंट के बाद उसको ऐसा लगता है कि अब सब सही है, ट्यूब ही बंद होने की संभावना है, आपको एचएसजी सजेस्ट करेंगे। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे मिथ है कि एचएसजी बहुत ज़्यादा पेनफुल है, एचएसजी करवाना ही नहीं चाहिए। ऐसा नहीं है, एचएसजी पेनफुल नहीं है। यदि आप वहाँ पे एनेस्थीसिया के साथ करेंगे या फिर प्रायर आपको इंजेक्शन्स वगैरह दी जाएगी, टेबलेट वगैरह, तो एचएसजी इतनी भी पेनफुल नहीं है। डॉक्टर बदल देंगे लेकिन एचएसजी नहीं कराएंगे। तो यदि आपकी ट्यूब बंद होगी, आप कितनी भी सारी ट्रीटमेंट ले लो, लेकिन यदि ट्यूब के ऊपर काम नहीं करेंगे, जब तक आप ट्यूब की मेडिसिन नहीं लेंगे तो प्रेगनेंसी कैसे रुकेगी। तो यदि यहाँ पर ट्रीटमेंट में देरी हो रही है, आपकी रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो पहला काम कीजिए, अपनी ट्यूब खुली है या बंद वो चेक कराना। अब जैसे ही वहाँ पर आपको हाइड्रोसाल्पिंग्स या फिर tubal blockage डिटेक्ट होता है, तुरंत सर्जरी आईवीएफ के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, ज़ीरो परसेंट नीड है, क्योंकि 99% केसेस में मैक्सिमम तीन महीने में होम्योपैथी से ट्यूब खुल ही जाती है। तो यहाँ पर यदि आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो वो, या फिर सर्जरी आईवीएफ का थोड़ा सा भी सोच रहे हैं तो उससे पहले होम्योपैथी को ट्राई कीजिए। और वहाँ पर दूसरा ये भी होता है कि हम अपनी अपने मेरे चैनल पहले से देख रहे हैं, नहीं देख रहे तो भी जाके पुराने वीडियोस देखिए। वहाँ पर हम बताते हैं कि यदि आप कैस्टर ऑयल एप्लीकेशन करते हैं अपनी नाभि में तो उससे सिलियरी हेल्थ होगी वो अच्छी होगी, आपकी ट्यूब खुलने की संभावना बढ़ जाती है। तो आपको पहले दिन से लेकर पंद्रह दिन तक, पीरियड के पहले दिन से लेकर पंद्रह दिन तक अपनी नाभि में कैस्टर एप्लीकेशन भी करनी चाहिए। और रही बात मेडिसिन की, तो मेडिसिन यहाँ पर आपकी कहाँ से ट्यूब बंद है, हाइड्रोसाल्पिंग्स है या नहीं। और अकेला देखो ट्यूब बंद के साथ आप मेरे पास आए हैं तो साथ में ये भी पॉसिबल है कि आपका एएमएच हाई हो, आपके पीरियड इरेगुलर हो, आपका एएमएच लो हो, आपके अंडे ना बन रहे हो, अंडे फूटते ना हो, तो ये बाकी सारी चीज़ें भी ध्यान में रखनी। आप मेरे पास ट्यूब आए तो मैं अकेले ट्यूब की ट्रीटमेंट नहीं करूँगी। मेरे यहाँ दोनों फैलोपियन ट्यूब बंद हो फिर भी एक महीने में twenty to thirty percent cases में pregnancy रुक जाती है। तो यहाँ पर आप जैसे मेरे पास आएंगे आपका पूरा केस स्टडी करके बाकी सारी दिक्कतों के ऊपर काम करके ना सिर्फ आपकी ट्यूब खोलने की, लेकिन साथ में अंडा अच्छा बने, इम्प्लांटेशन, सब दवाई साथ में ही चलेगी ताकि आप पहले महीने से pregnancy कंसीव के लिए प्रिपरेशन कर पाए। तो होम्योपैथिक मेडिसिन आपका पूरा केस स्टडी करके हम आपकी डिसाइड करेंगे। तो यदि आप हमारी हॉस्पिटल विजिट करना चाहते हैं तो हम आनंद में है, गुजरात में रहता आनंद, अहमदाबाद बड़ौदा से नज़दीक है, आप आ सकते हैं। यदि दूर है, इधर आना नहीं चाहते तो Telephonic appointment की सुविधा है। Telephonic appointment का Whatsapp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पे इतना ही कहना मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो ट्यूब बंद हो तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, सर्जरी आईवीएफ की ज़रूरत नहीं है, आराम से NATURAL PREGNANCY आप कंसीव कर सकते हैं। आज ही आप हमारी अपॉइंटमेंट बुक करा लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए। ऐसे ही मिलते रहेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।